हरियाना पोलेश के अनुशार वेटिनरी सरजन का पेपर लीख होने की परबल समावना दोस्तो हरियाना पोलेश की जाच रिपोर्ट यह नहीं बता पाई कि किसने पेपर लीख किया और किसने खरीदा HPSC ने वेटनरी सरजन का पेपर रद कर दिया दोस्तों रद करके नया पेपर लेने की तयारी कर ली है हर्याना पलिस ने वेटनरी सरजन भरती परिक्षा की जाच रिपोर्ट में दावा किया है कि यह पेपर लीक होने की प्रबल समभावना थी पेपर लिख हुआ था मगर हर्याणा लोक्षेवा आयोग एचपेसी ने इस रिपोर्ट को स्वीकार करने से मना कर दिया है आयोग ने हर्याणा पुलिस को पत्तर लिख कर कहा है कि पुलिस ने जैसी एन निरनायक जांच रिपोर्ट दी है इसके अनुसार तो आयोग भविशे में पेपर कराना मुश्किल हो जाएगा इसलिए इसके जांच निरनायक स्थेती तक पहुँचाने के लिए उचित कानूनी कारवाई की जाए आयोग का यह पत्तर पुलिस मानी देशक और पंचकुला पुलिस आयक्त को भीजा गया है दोस्तो एच्पेसी से दस्तावेज मांगे गए जांच कमिटे ने 14 अपरेल 2023 को एच्पेसी के सचीव को पत्तर भेज कर आगरे किया कि उमिद्वारों से संबंदित रिकॉर्ड्स और दस्तावेज उपलब्द करवाए एक संदिक दे दीपक दांगी ने अपना मुबाइल फोन जांच के दुरान 24 अपरेल 2023 को प्रस्तुत किया जिसे सीज़ किया गया था उसके बियान दर्ज किये गए अस्वनी कमार कमेटी के सामने पेश हुआ और पेपर लिकेज के मामले में उससे ओडियो रिकॉर्डिंग ले गई और बियान दर्ज किये गए पेपर लिक के बारे में बातचित तो वास्तों में हुई लेकिने इसका कोई ठोश रुबूत नहीं मिला तीन उमिदवारों के ट्रेवल रूट्स एमानने थे इस तरह तो बविशे में आयोग द्वारा पेपर से नचारित करना मुश्किल हो जाएगा एच पेशी ने कहा है कि जाँच पूरी करें और कानोनी प्रकिरिया के दोरान सही शबूत पेश करें